हेलो दोस्तों, मैं प्रशांत। तो जो भी लोग शराब का सेवन करते हैं वो लोग एक ब्रांड से ज़रूर फैमिलियर होंगे, वो है आपका ऑफिसर चॉइस ब्रांड। और जो कंपनी ये ब्रांड बनाती है उसी का आईपीओ आने जा रहा है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं allied blenders का। और आज के इस वीडियो में हम इस आईपीओ का एक कंप्लीट एनालिसिस करके बताएंगे कि इस आईपीओ में आपको अप्लाई करना है या फिर इस आईपीओ को अवॉइड करना है। साथ ही साथ क्या ये IPO as a listing gains हमें प्रॉफिट बना के देगा या फिर नहीं देगा, और प्रॉफिट बना के देगा तो कितना देगा, वो हम ग्रे मार्केट प्राइस के बेसिस पे फाइंड करने की कोशिश करेंगे। तो अगर आपको इस आईपीओ के बारे में कंप्लीट डिटेल्स चाहिए तो बस इस वीडियो में लास्ट तक बने रहना है। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं कि ये कंपनी काम क्या करती है और कौन-कौन से प्रोडक्ट बनाती है। तो सबसे पहले ये कंपनी आपका शराब बनाती है। अगर हम एक लाइन में इसके बिजनेस को समझने की कोशिश करें तो ये आपका फॉरेन कंपनी है, लेकिन इंडिया में शराब बनाने का काम करती है। और ये शराब चार कैटेगरी में बनाती है, जिसमें आता है आपका विस्की, ब्रांडी, रम और वोडका। तो जो लोग शराब का सेवन करते होंगे ये सारे कैटेगरी से फैमिलियर जरूर होंगे। और कंपनी यहाँ पे इसके साथ साथ पैकेज ड्रिंकिंग वाटर भी बेचती है, यानी कंपनी नहीं चाहती है कि कोई अगर हमारे यहाँ से शराब परचेज करे तो पानी दूसरे के यहाँ से परचेज करे। तो ये पूरे ख्याल रखती है कि शराब और पानी सब एक ही जगह से परचेज हो। और ये जो पानी बनाती है वो ऑफिसर चॉइस के नाम से, Officer Choice Blue and Sterling Reserve brand के नाम से वाटर भी सप्लाई करती है। तो चलिए अब हम इसके बिजनेस मॉडल के बारे में थोड़ा सा और डिटेल से बात करते हैं। तो इसका जो प्रेजेंस है वो 22 इंटरनेशनल मार्केट में प्रेजेंस है, मतलब इसका सिर्फ इंडिया में प्रेजेंस नहीं है। और इंटरनेशनल मार्केट में कहाँ कहाँ प्रेजेंस है? मिडिल ईस्ट में प्रेजेंस है, नॉर्थ एंड साउथ अमेरिका में प्रेजेंस है, अफ्रीका, एशिया और यूरोप में। तो इसका इंटरनेशनल एक्सपोजर भी है और इंडिया में भी ऑफिसर चॉइस काफ़ी पॉपुलर ब्रांड है। तो चलिए अब हम इसके कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स के ऊपर बात करते हैं, क्योंकि ये तो समझ में आ ही गया कि ये किस फील्ड की कंपनी है। बस अब हम इसके पीयर्स से कंपेरिजन करके देखेंगे कि इसका बिजनेस कितना ज़्यादा बेहतर है और वैल्यूएशंस वाइज और फाइनेंशियल्स वाइज कितना स्ट्रांग है या नहीं है। उससे हमें आइडिया मिलेगा कि इस आईपीओ में अप्लाई करना है या फिर अवॉइड। लेकिन उससे पहले इंपॉर्टेंट डेट्स तो ध्यान रखना ही होगा ताकि आईपीओ मिस ना हो जाए। तो सबसे पहले ये आईपीओ ओपन होगा 25 जून को और 27 जून को क्लोज हो जाएगा। इसके बाद अगर हम बात करें तो 28 जून को यहाँ पे अलॉटमेंट डेट रहने वाला है। और रिफंड की बात करें तो फर्स्ट ऑफ जुलाई को रिफंड मिल जाएगा अगर आपको अलॉटमेंट नहीं मिलता है तो।
लिस्टिंग डेट की बात करें तो सेकेंड ऑफ जुलाई को ही लिस्टिंग डेट होने वाला है, यानी इस दिन ये मार्केट में लिस्ट हो जाएगा। प्राइस बैंड की बात करें तो 267 से लेकर 281 का प्राइस बैंड रहने वाला है, यानी ये तो प्राइस बैंड आप भूल ही जाइए, 281 प्राइस बैंड है, ये ध्यान रखना और इसी प्राइस बैंड पे अप्लाई करना, तभी आईपीओ मिलेगा, अदरवाइज नहीं मिलेगा। लॉट साइज की बात करें तो 53 शेयर्स का लॉट साइज रहने वाला है और अगर आप इस आईपीओ में सिंगल लॉट के लिए भी अप्लाई करते हैं तो मिनिमम फंड चाहिए होगा 14,893 रुपीज़, यानी अप्रॉक्सीमेटली 15,000 करीब। और इशू साइज है 1500 करोड़, यानी ठीक ठाक सा इशू साइज है। और इसमें से 1000 करोड़ कंपनी के पास जा रहा है और 500 करोड़ जो लोग अपना शेयर्स बेच रहे हैं उनके पास जा रहा है। अब कंपनी के पास ठीक ठाक अमाउंट जा रहा है, कंपनी करेगी क्या? तो कंपनी के पास डेप्ट बहुत ज़्यादा, जो कि आगे मैं आपको डिटेल से बताऊंगा। जो पैसा आएगा उससे डेप्ट को कम करने का काम किया जाएगा, यानी आफ्टर लिस्टिंग कंपनी के पास डेप्ट और कर्ज कम होगा, जो कि अगला फाइनेंशियल अगर बेहतर रहा, यानी क्वार्टरली रिजल्ट अगर बेहतर रहा तो कंपनी आपका बाउंस बैक कर सकती है, बढ़िया परफॉर्मेंस मार्केट में दिखा सकती है आफ्टर लिस्टिंग। इस बात पे ध्यान रखना है। तो आईपीओ ऑब्जेक्टिव काफ़ी क्लियर है और काफ़ी अच्छा भी लग रहा है। बाकी अब इसके सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट फाइनेंशियल्स के ऊपर बात करते हैं। थोड़ा ध्यान से समझना है क्योंकि इसी के बेसिस पे आप एक डिसीजन ले पाएंगे कि इस आईपीओ में करना क्या है। कंप्लीट डिसीजन तो नहीं, लेकिन आप एक माइंड मेकअप जरूर कर पाएंगे। तो सबसे पहले इसमें जो ध्यान देना है, रेवेन्यू पे ध्यान देना है। एफ वाई ट्वेंटी वन से ट्वेंटी टू में ठीक ठाक सा जंप मारा है, लेकिन ट्वेंटी टू से ट्वेंटी थ्री में अगर हम बात करें तो रेवेन्यू में आपका डिप देखने को मिला। 7,208 करोड़ का रेवेन्यू था एफ वाई ट्वेंटी टू में, एफ वाई ट्वेंटी थ्री में 7,116 करोड़ का यहाँ पे हमें रेवेन्यू देखने को मिला, जो कि लास्ट फाइनेंशियल ईयर से कम है। और एफ वाई ट्वेंटी थ्री के फर्स्ट नाइन मंथ्स की बात करें तो एफ वाई ट्वेंटी फोर का भी रेवेन्यू इसी के बराबर या फिर इससे कम ही रहेगा। तो रेवेन्यू में हमें एफ वाई ट्वेंटी फोर में भी कोई जंप देखने को नहीं मिल रहा, कोई इंप्रूवमेंट नहीं मिल रहा है। प्रॉफिट की बात करें तो लगभग आपका 2.5 करोड़ का प्रॉफिट एफ वाई ट्वेंटी वन में किया था, 1.5 करोड़ करीब का प्रॉफिट एफ वाई ट्वेंटी टू में किया था और इसी के आसपास प्रॉफिट आपका एफ वाई ट्वेंटी थ्री में भी करा है। अब एफ वाई ट्वेंटी फोर में प्रॉफिट थोड़ा सा जंप किया है 4 करोड़ करीब, लेकिन रेवेन्यू में डिप मारा है। तो चलिए प्रॉफिट वाइज तो थोड़ा सा ठीक है, लेकिन ओवरऑल ठीक नहीं लग रहा है। बाकी कंपनी का जो कर्ज है वो ईयर ऑन ईयर इंक्रीज हो रहा है, यही कंसर्न है। और आईपीओ से जो पैसा आएगा उससे कर्ज कम करा जाएगा। तो अब हम इसके फाइनेंशियल्स को रेट करें तो फाइनेंशियल्स को हम सबसे पहले खराब नहीं बोल सकते, क्योंकि कंपनी छोटा ही सही लेकिन कंपनी आपका हमेशा से प्रॉफिट में रहा है, इसलिए इसको हम खराब नहीं बोल सकते। दूसरा, कि इसका जो फाइनेंशियल्स है वो बेहतर भी नहीं है, बिलो एवरेज है, और जैसा उम्मीद किया जा रहा था वैसा फाइनेंशियल्स नहीं है, यानी फाइनेंशियल्स हमें यहाँ पे डिसअपॉइंटमेंट कर रहा है। अगर हम इसके वैल्यूएशंस के ऊपर बात करें तो सबसे पहले कंपनी का जो मार्केट कैप है वो है आपका 7860 करोड़। 7860 करोड़ कंपनी अगर आपका एक से डेढ़ करोड़ का प्रॉफिट बना रहा है तो ये बहुत कम है, यानी प्रॉफिट नहीं के बराबर बना रहा है। रिटर्न ऑन इक्विटी बात करें तो एक परसेंट करीब है, ये बहुत कम है। Return on capital employed ROC 25% करीब है, इसको ठीक ठाक बोल सकते हैं। डेप्ट टू इक्विटी रेशियो 1.88 करीब है, मैंने बताया था डेप्ट बहुत ज़्यादा है, लेकिन डेप्ट कम होगा आफ्टर लिस्टिंग क्योंकि आईपीओ से पैसा आएगा उससे कर्ज कम करा जाएगा। रिटर्न ऑन नेटवर्थ ये भी एक परसेंट है, ये भी आपका बहुत कम है। Price to book value 16 times है, मतलब आईपीओ एक्सपेंसिव भी है। एक तो फाइनेंशियल्स ठीक नहीं है, आपका जो की परफॉर्मेंस इंडिकेटर वो भी ठीक नहीं है, और ऊपर से वैल्यूएशंस महँगा रखना आईपीओ को अनअट्रैक्टिव बनाता है। लेकिन इन सब के बावजूद भी कई सारे आईपीओ हमें अच्छा खासा लिस्टिंग गेंस दिया है, तो वो हमें देखना होगा। हाँ, प्रॉफिट मार्जिन भी बहुत कम है, अर्निंग पर शेयर्स भी बहुत कम है, और पी वाइज देखें तो लगभग आपका 1393 के पी पे, क्योंकि आपका मार्केट कैप ज़्यादा और प्रॉफिट कम है। लेकिन इस पे हमें फोकस नहीं करना, इसके पीयर्स से कंपेरिजन करना, वो हमें फोकस करना है। अगर हम पीयर्स से कंपेरिजन करें तो सबसे पहले यूनाइटेड स्पिरिट है, रेडिको खेतान है, ग्लोबल स्पिरिट है, ये सब इसके पीयर्स लिस्ट में आते हैं जो कि काफ़ी दिग्गज है। अब यूनाइटेड स्पिरिट जो कि लीडर है, इसको तो इस फील्ड से बाहर कर ही दीजिए। कंपटीशन करना है रेडिको खेतान और ग्लोबस स्पिरिट से। तो सबसे पहले इसका रेवेन्यू है 7100 करोड़ का, प्रॉफिट कितना है लगभग डेढ़ लाख, सॉरी डेढ़ करोड़ करीब है। अब इसका रेवेन्यू कितना है ग्लोबस स्पिरिट का 2822 करोड़ करीब का रेवेन्यू है, जिसमें छियानवे करोड़ का प्रॉफिट दिखा रहा है। अब प्रॉफिट के हिसाब से देखिए कितना टाइम्स प्रॉफिट दिखा रहा है और रेवेन्यू भी कम है। रेडिको खेतान 12000 करोड़ का रेवेन्यू है, उसमें से 255 करोड़ का प्रॉफिट दिखा रहा है, मतलब इन दोनों के कंपेरिजन में प्रॉफिट बहुत कम है। जबकि वैल्यूएशंस अगर आप देखेंगे तो प्राइस टू बुक वैल्यू महँगा है और पी वाइज भी ये हमें महँगा दिख रहा है। तो पीयर्स से कंपेरिजन करने के बाद एक चीज क्लियर हो गया कि फाइनेंशियल्स भी ठीक नहीं है और आईपीओ यहाँ पे आपका कॉस्टली भी है, लेकिन इसके बावजूद भी कई सारे आईपीओ ने हमें अच्छा खासा प्रॉफिट दिया है एज ए लिस्टिंग गेंस। तो क्या आईपीओ ये भी प्रॉफिट देगा, तो ये हमें देखना और ये हम आपको आगे एनालाइज करके बताएँगे, लेकिन उससे पहले पॉजिटिव निगेटिव के ऊपर बात करना चाहेंगे। तो सबसे पहला स्ट्रॉन्ग ब्रांड पोर्टफोलियो, जो कि आपको पता ही था सबसे फेमस है वही ऑफिसर चॉइस। एक्सपोर्ट पोटेंशियल काफी खतरनाक है, लार्ज डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है, ये सारे इसके पॉजिटिव्स में आते हैं। निगेटिव्स, कंपनी के पास कर्ज बहुत ज़्यादा, जो कि मैंने आपको बताया था, लेकिन ये जो निगेटिव से आफ्टर लिस्टिंग थोड़ा सा कम होगा। रेवेन्यू डिक्लाइन कर रहा है, जो कि एफ वाई ट्वेंटी फोर में भी इंप्रूव होता हुआ नहीं दिख रहा है। और अगर रेवेन्यू इंप्रूव नहीं हुआ तो जब लिस्टिंग के बाद क्वार्टरली रिजल्ट आएगा, कंपनी को पनिश करेगा मार्केट। कॉम्पिटेटिव बहुत ज़्यादा, क्योंकि इस फील्ड में काफ़ी दिग्गज है, और रेवेन्यू और प्रॉफिट वाइज भी देखें तो ये कंपनी काफ़ी लैक करे, यानी इसके मैनेजमेंट को काफ़ी ज़्यादा काम करना होगा। चलिए फाइनली देखते हैं ये आईपीओ कितना प्रॉफिट देगा एज ए लिस्टिंग गेंस। तो ग्रे मार्केट में इसका डिमांड है और ये सिक्सटी थ्री रुपीज़ के प्रीमियम पे ट्रेड करा एज ऑन ट्वेंटी फर्स्ट जून 2024। लेकिन ग्रे मार्केट का डिमांड आगे भी बना रहेगा, इसको लेके एक क्वेश्चन मार्क है, क्योंकि आईपीओ का फाइनेंशियल्स उतना बेहतर नहीं है, बिलो एवरेज है, डिसअपॉइंट कर रहा है। उसके बाद अगर हम परफॉर्मेंस इंडिकेटर की बात करें तो वो भी काफ़ी कम है, वैल्यूएशंस भी महंगा है, यानी किसी भी एंगल से ये आईपीओ सही नहीं लग रहा है। ग्रे मार्केट में अभी डिमांड है तो इसके बेसिस पे आपको कोई डिसीजन नहीं लेना है। बाकी लॉट साइज ऑफ फंड आप यहाँ पे देख सकते हैं, प्रॉफिट कैलकुलेशन में हेल्प करेगा। तो एज ऑन ट्वेंटी फर्स्ट जून ये आईपीओ 344 के प्रीमियम पे लिस्ट हो सकता है। अब इसके निगेटिव लिस्टिंग की अगर हम चांसेस की बात करें तो लगभग आपका 50 टू 60% चांसेस है कि आईपीओ आपका निगेटिव में लिस्ट हो सकता है। ओनली आपका 40 से 50% चांसेस है कि ये आईपीओ पॉजिटिव में लिस्टिंग दे सकता है, और पॉजिटिव में देगा तो वही आपका 10 से 15% से ज़्यादा का पॉजिटिव लिस्टिंग नहीं होने वाला है। अभी के हिसाब से देखें तो 3500 के आसपास का प्रॉफिट मिलेगा, यानी 22% के करीब का एज ए लिस्टिंग गेंस मिल सकता है। लेकिन अब यहाँ पे अप्लाई किसको करना है, तो जो लोग रिस्क लेने को तैयार है वो भी हाई वाला, वो इस आईपीओ में अप्लाई कर सकते हैं। नहीं तो इस सेक्टर में ही जाना है तो काफ़ी बेहतर कंपनी है, अच्छे वैल्यूएशन पे, वहीं पे आप सेम अमाउंट अप्लाई कर सकते हैं, इससे ज़्यादा बेहतर रिटर्न आपको वहाँ पे मिल सकता है। बाकी लॉन्ग टर्म के लिए तो ज़्यादा अट्रैक्टिव नहीं है, तो सिंपली आप लॉन्ग टर्म के लिए अवॉइड कर सकते हैं, और जो लोग सेफ जाना चाहते हैं वो लोग भी इस आईपीओ को अवॉइड कीजिए। तो क्लियरिटी के साथ आइडिया मिल गया होगा कि इस आईपीओ में क्या करना है। बाकी सब कुछ देखने के बाद आप इस आईपीओ में अप्लाई करना प्रेफर करेंगे या नहीं करेंगे, कमेंट करके जरूर बताइएगा। सो दैट्स ऑल, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।